तो फ्रेंड्स, मैं अफजल और आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके अपने YouTube channel APlus Realty पे। और आज मैं आपको फिर से अपने एक प्रोजेक्ट पर लेकर के आया हूं जो कि Faizabad Road पर है, किसान पथ के पास आपको मिलेगा। फैज़ाबाद से हार्डली 800 मीटर की डिस्टेंस पे ये आपका प्रोजेक्ट आ जाता है। तो अगर आप Faizabad Road के ऊपर, अगर आप एक गेटेड township के अंदर अगर आप मकान प्लान कर रहे हैं और Ready To Move मकान अगर आप सर्च कर रहे हैं लखनऊ सिटी Faizabad Road पे, तो ये प्रोजेक्ट आपके लिए बहुत एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। बजट के अंदर आपका ये मकान आ जाएगा। बजट की जो बात है वो हम आगे भी डिस्कस करेंगे। चलिए हम चलते हैं मकान के अंदर और देखते हैं कि मकान किस तरीके से यहाँ पे बना है। पहली चीज़ तो आप ये देख सकते हैं यहाँ सारे मकान आपको यहाँ पे बने हुए तैयार खड़े हैं। आप इसमें से मकान चूज़ कर सकते हैं। ईस्ट और वेस्ट फेसिंग के सारे मकान हैं, दोनों ही साइड पे सारे मकान ये बने हुए हैं। आप देख सकते हैं इस साइड भी पूरा कंस्ट्रक्शन का काम कंप्लीट, लगभग कंप्लीट हो चुका है। अंदर का पुट्टी का काम अब यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। तो दोनों साइड ईस्ट और वेस्ट दोनों साइड चीज़ें अवेलेबल है। सामने आपको जो रोड आ रही है ये 27 FT की रोड आ रही है और इंटरलॉकिंग रोड यहाँ पे करके दिया जा रहा है। सोसाइटी की जो मेन रोड है वो आपकी 35 FT की है और जब आप किसान पथ से या फैज़ाबाद से जब आप किसान पथ से के थ्रू आएंगे तो वो जो रोड है वो आपकी 50 FT की रोड आती है। तो यहाँ पे जो रोड है मकान के सामने, सबसे अच्छी बात है कि ये पूरी चौड़ी रोड है। और इस सोसाइटी के अंदर अगर आप गौर करेंगे तो यहाँ पे सीवर लाइन वगैरह सब कुछ प्रॉपर यहाँ पे डाल के दिया जा रहा है। सीवर के ढक्कन वगैरह भी आपको यहाँ प्रॉपर दिख सकते हैं कि सोसाइटी के अंदर ज़्यादातर आपको ऐसी सोसाइटी दिखती है जहाँ पे सीवर का कोई ऑप्शन नहीं होता है, नाली के थ्रू सा, सा, सारा ड्रेनेज होता है। यहाँ पर आपको सीवर सोसाइटी के अंदर डाल करके दिया जा रहा है। और अब हम चलते हैं मकान के अंदर। मकान जो है यहाँ पे 1000 SQFT के हैं। कॉर्नर के सारे मकान लगभग यहाँ पे सारे सोल्ड हो चुके हैं जो कि 1250 SQFT के थे। और अभी जो आपको मिल सकता है वो 1000 का मिल सकता है और कुछ मकान 1250 के बचे, उसके लिए भी आप हमें संपर्क कर सकते हैं। देख सकते हैं ये 20 का फ्रंट आएगा और 50 की डेप्थ आएगी। मकान के सामने <clears throat> मकान के सामने अगर आप देखेंगे तो सामने आपको प्लांटेशन वगैरह कम लगा करके दिया जा रहा है। नाली आपकी देखेंगे तो नाली भी आपकी यहाँ पे कवर्ड है। नॉर्मली आप देखते हैं कि नाली खुली हुई होती है। नाली कवर्ड होने होने का रीज़न यही है क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी जो भी ड्रेनेज है घर का वो सब कनेक्टेड है आपके सीवर के साथ। तो यहाँ पे ये आपको एक चीज़ जो दिखेगी, साफ़ सफाई और ड्रेनेज की जो सबसे बड़ी समस्या बारिश के दौरान होती है वो समस्या यहाँ पे आपको नहीं दिखाई देगी। यहाँ पे आपको टेलीकॉम बिल लगा करके दिया जा रहा है। यहाँ पे अगर प्रेस करके अगर कोई विजिटर है तो यहाँ पे अगर वो देख प्रेस करके कॉल बोलते हैं तो अंदर भी आप देख सकते हैं वीडियो पे कि कौन आया हुआ है और उनसे आप वहाँ से बात भी कर सकते हैं कि क्या पर्पस है क्या है। तो अगर कोई विजिटर है, कोई अननोन पर्सन है तो भी आपको यहाँ से मकान के थ्रू, मकान के बाहर से आप उसको, आप उनसे बातचीत और इंटरटेन कर सकते हैं। वैसे ये पूरी जो सोसाइटी है ये पूरी गेटेड कॉलोनी है। कैमरा, गार्ड, सिक्योरिटी ये सब कुछ आपको गेट पर भी मौजूद है। और इसके साथ साथ मकान के का जो बेनिफिट है, मकान के साथ भी आपको ये एक एक्स्ट्रा सिक्योरिटी का फीचर लगा करके दिया जा रहा है। चलते हैं अब हम मकान के अंदर। मकान के अंदर जब हम चलते हैं तो ये आपको एक अच्छी बड़ी पार्किंग नज़र आएगी आपको, बड़ी गाड़ी आपके यहाँ पे पार्क हो सकती है और एंटी स्किड टाइल्स यहाँ पे आपको लगा करके दिया जा रहा है। सारी टाइल्स आपके एंटी स्किड है जो कि वॉश करने में इजी होती है और बच्चे यहाँ पे स्किड नहीं कर रहे इसकी वजह से। दूसरी चीज़ यहाँ पे आपको लॉन का स्पेस मिलता है, यहाँ पे आप अपना लॉन बना सकते हैं यहाँ पर। और एक स्पेस यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ही आपको बोरिंग का पानी करके दिया जा रहा है और यहाँ पे एक जो टंकी का पानी है वो भी आपको एक्स्ट्रा टी पॉइंट करके दिया जा रहा है कि फ्यूचर में अगर आपको यहाँ पे वॉश बेसिन वगैरह लगानी है तो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपका स्विच और सॉकेट के लिए यहाँ पे एक पॉइंट दिया गया है। फ्यूचर में यहाँ पे अपना आप अगर वॉशिंग मशीन वगैरह बाहर रखते हैं तो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। मकान के अंदर अगर आप देखेंगे तो दो एंट्री आएगी, एक आपकी लॉबी से एंट्री आती है और एक आपकी एंट्री आएगी ड्राइंग रूम से। ड्राइंग रूम से अगर आप इन दोनों ही साइड में अगर आप देखेंगे तो आपको मॉस्किटो नेट का दरवाज़ा अलग से लगा करके दिया जा रहा है और ये पूरी पॉलिश के ऊपर ये पूरा दरवाज़ा है और इसके साथ साथ डोर भी आपको मिल रहा है। तो डबल चौखट की आपको मिल रही है, साथ ही साथ विंडो जो मॉस्किटो नेट के साथ आपको डोर मिल रहा है और प्लस आपको इसके साथ साथ जो वुडन डोर है वो भी आपको यहाँ पे मिल रहा है। आठ फुट का ये पूरा आपको दरवाज़ा मिल रहा है। स्पेस आपको अच्छी चौड़ी मिल रही है कि जो बड़े सामान हैं वो भी आपके घर के अंदर प्रॉपर इंटर कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको डोर पे ही मॉस्किटो नेट वगैरह का फ्यूचर में आपका का कोई खर्चा नहीं आएगा, मॉस्किटो नेट लगा के दिया जा रहा है और प्लस आपका यहाँ पे डोर आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है। जो प्रोफाइल अगर आप देखेंगे डोर की तो बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन में ये लेमिनेटेड पूरा आपका प्रोफाइल के साथ आपको ये डोर मिल रहा है, बीच में मेटेलिक लगा हुआ है। दरवाजे पे अगर आप देखेंगे तो ये इंटरलॉक आपको मिल रहा है और लिंक कंपनी का ये पूरा देखेंगे तो आपको इंटरलॉक यहाँ पे मिल रहा है जो कि आपकी मास्टर की से ओपन हो सकता है। ड्राइंग रूम के अंदर अगर आप देखेंगे तो पूरा ड्राइंग रूम का स्पेस है, बहुत ही अच्छे तरीके से डेकोरेट किया गया है रूम को। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे एक बहुत ही स्टैंडर्ड कलर से यहाँ पे वॉल को पेंट किया गया है और वॉल पे भी ये प्रोफाइल आ रही है। यहाँ पे खूबसूरत डिज़ाइनर वॉल तैयार करी गई है कि अगर आपको यहाँ पे सीनरी वगैरह लगानी है तो भी आप लगा सकते हैं, जैसे कि सात घोड़े की लोग सीनरी लगाते हैं या पिकॉक की सीनरी लगाते हैं, मतलब कोई भी सीनरी वगैरह यहाँ पे आप डेकोरेट करेंगे तो बहुत ही अच्छा लुक निकल करके आएगा ड्राइंग रूम का। और इसके साथ साथ अगर आप देखेंगे ऊपर आप, तो यहाँ पे ऊपर आपको पूरी जो मिलती है तो ऊपर फॉल सीलिंग पूरी कंप्लीट करके मिल रही है। डिज़ाइनर फॉल सीलिंग है, नॉर्मल फॉल सीलिंग भी नहीं है, पूरा डिज़ाइनर फॉल सीलिंग है। और जो कॉम्बिनेशन अगर आप देखेंगे तो जो जो पेंट का, वॉल का हो चाहे टाइल्स का हो या फॉल सीलिंग का, बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन में आ रहा है। फ्रंट पे आपको ये विंडो आ रही है। विंडो का अगर आप डिज़ाइन देखेंगे गौर से तो इसके अंदर आपको ऊपर विंडो पे विंडो एसी लगाने के पर्पज़ से लग दिया गया हुआ है और यहाँ पे लोहे का जाल लगा कर दिया जा रहा है। अगेन आप जो विंडो देखेंगे तो इसके अंदर आपको ये फ्रंट पे आपको मिरर का गिलास लगा कर दिया जा रहा है और अंदर से आपको ये मॉस्किटो नेट का पल्ला भी आपको लगा करके दिया जा रहा है। तो ये डबल पताम की विंडो के साथ दोनों साइड पे ही आपको विंडो लगा करके दिया जा रहा है, गिलास और मॉस्किटो नेट के साथ दोनों दिया जा रहा है। इसके बाद यहाँ पे अगर आप देखेंगे फ्रंट पे अगर आपको एलईडी पैनल वगैरह लगाना है उसकी पर्पज़ से यहाँ पे ऑलरेडी इनबिल्ट यहाँ पे चीज़ें वायरिंग वगैरह करके दिया गया, केबल वगैरह सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको डाल के दिया जा रहा है। और जितने भी स्विच और सॉकेट है ये सब आर आर कंपनी के सारे यहाँ पे स्विच और सॉकेट मिल रहे हैं आपको। जो वायरिंग है ये सब आर आर कंपनी के आपको मिल रही है। जब हम अपने लॉबी के स्पेस में आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कैमरा मैंने डिस्कस किया था डोर पे कि आपको वीडियो कैमरा मिल रहा है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं अपने विजिटर को, यहीं से ही आप उनसे बात भी कर सकते हैं। लॉबी के स्पेस से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर यहाँ पे वॉल की आप बात करेंगे तो ये टेक्सचर पेंट किया गया है वॉल पे, ये बहुत ही खूबसूरत टेक्सचर पेंट यहाँ पे किया गया है, आप देख सकते हैं। और यहीं पे ही आप अपनी डाइनिंग टेबल को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे फोर सीटर या सिक्स सीटर यहाँ पे टेबल अच्छे तरीके से आप यहाँ लगा सकते हैं। एक अच्छा लॉबी का यहाँ पे स्पेस दिया गया है। ये आपका किचन का स्पेस आ रहा है। किचन में भी आप देखेंगे किचन पूरी तरीके से मॉड्यूलर किचन बना करके दिया गया है। किचन का कलर अगर आप देखेंगे बहुत ही सोबर और बहुत ही डिसेंट कलर दिया गया है। यहाँ पे आप बास्केट वगैरह देखेंगे तो बहुत ही अच्छी मेटेलिक का ये पूरा है। आपको नॉर्मली आपको लकड़ी का दिखाई देता है या बोर्ड का, यहाँ पे आपको मेटल लगा के दिया जा रहा है। और अंदर जो स्टील है ये सब स्टेनलेस स्टील की सारी चीज़ें यहाँ पे करके दिया गया हुआ है। और यहाँ पे जितने भी प्रोफाइल ऊपर की साइड में आप देखेंगे ये सब पूरा मेटल का इस्तेमाल किया गया है और इस तरीके से यहाँ पे चीज़ें हैं। और ये सब आपका है कि जैसे कि अगर आपको हैवी सामान रखने हैं तो ये इसको आप यूज़ कर सकते हैं। आटा दाल का राशन का सामान रखना है तो प्रॉपर एक बड़े साइज़ का भी आपको यहाँ पे स्पेस को कवर करके दिया गया हुआ है। और पूरा ये बॉक्स अगर आप देखेंगे, नॉर्मली लोग पार्टीशन नहीं करते हैं, यहाँ पे आपको पार्टीशन करके दिया जा रहा है ताकि जो एक चीज़ है अगर आप साफ़ सफाई करने में चीज़ें आसान होती है कि अगर बॉक्स बने होते हैं तो आपको ईजिली सफाई हो सकती है। दूसरी अगर आप एक चीज़ गौर करेंगे तो मॉडुलर किचन के नीचे अगर आप गौर करेंगे तो नीचे साफ़ करने के लिए थोड़ा सा ऊपर स्टेप उठा के बनाया गया है ताकि नीचे नीचे भी अगर आपको सफाई करनी है, पोछे लगाने हैं तो बहुत ही ईजिली आप इसको मैनेज कर सकते हैं, जो कि नॉर्मली आपको नहीं दिखाई देता है दूसरे मकानों के अंदर। वो चीज़ यहाँ पे आपको ध्यान करके इस चीज़ को बनाया गया है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको ब्लैक ग्रेनाइट मिल रहा है, ना कि, ना कि ग्रीन बड़ौदा। और ग्रेनाइट में भी अगर आप देखेंगे बहुत ही प्रॉपर तरीके से इसको कर्व करके दिया गया है ताकि अगर घर के अंदर बच्चे वगैरह हैं तो उनको ठोकर ना लगे, तो इसकी वजह से यहाँ पे इसको प्रॉपर तरीके से कर्व वगैरह करके दिया जा रहा है। <clears throat> चिमनी आपने देखा यहाँ पे कि हम चिमनी लगा करके दे रहे हैं। ये सन फ्रेम की चिमनी है जो कि इंस्टॉल करके आपको मिल रही है। और इसके साथ साथ फ्रंट पे भी आप विंडो देख सकते हैं। अगर कोई विजिटर आया है और यहाँ पे कोई लेडी खड़ी है, यहाँ से भी आप देख सकते हैं कि कौन विजिटर आया है या, या कौन जा रहा है, उसको भी यहाँ से प्रॉपर आप मैनेज कर सकते हैं। किचन के अंदर आपका देखेंगे तो यहाँ पे जो स्विच और सॉकेट दिया गया है वो ओवन है, मिक्सचर है, ये सब रखने के लिए यहाँ पे आपको मिल जाता है। और ऊपर भी आपको बॉक्सेस मिल रहे हैं। तो एक प्रॉपर तरीके से ऑर्गेनाइज्ड किचन आप मैनेज कर सकते हैं।
बहुत ही अच्छी इस तरीके से स्पेस मैनेज किया गया, नीचे पूरा कवर करके दिया जा रहा है, ऊपर पूरा कवर करके दिया जा रहा है, ताकि मैक्सिमम जो आपके किचन के सामान है वो अच्छे तरीके से कवर्ड हो सके, आप उसको आप अच्छे तरीके से किचन को डेकोरेट भी कर सकते हैं। यहाँ पे अभी सिंक का काम बाकी है, जब आप इसको फाइनल करेंगे तो यहाँ पे आपको कट करके यहाँ पे सिंक आ जाएगी और यहीं पे आपका जैगवार कंपनी के सारे फिटिंग्स वगैरह यहाँ पे आपको करके दे दी जाएगी। यहाँ पे आपको आरओ का पॉइंट भी दिख रहा है, ये आरओ के पर्पज़ से है, आप देख सकते हैं इसको बॉक्स में सेपरेट कर दिया गया, ऊपर स्विच ऑफ सॉकेट भी लगाया गया है ताकि आरओ को यहीं से आप कनेक्ट कर देंगे। आपको सिर्फ लाना है और इंस्टॉल कर देना है, आपको को, कोई एक्स्ट्रा फिटिंग या एक्स्ट्रा वायरिंग नहीं करनी, सब कुछ आपको यहाँ पे इनबिल्ड करके दिया जा रहा है। यहाँ पे अगर आपको फ्रिज रखना है तो यहाँ पर भी आप रख सकते हैं, उसके लिए स्विच और सॉकेट यहाँ पे दिया गया हुआ है। और किचन के ऊपर भी अगर आप देखेंगे फॉल सीलिंग, तो ये पूरी कंप्लीट फॉल सीलिंग आपको मिल रही है, किचन के में भी मिल रही है, लॉबी के स्पेस में भी मिल रही है। डाइनिंग टेबल वगैरह लगाते हैं तो बहुत ही अच्छा आपको फील भी है। और लाइटिंग अगर आप देखेंगे तो पूरे मकान के अंदर आप देखेंगे तो पूरे मकान के अंदर फॉल सीलिंग लगी हुई है और मकान के अंदर सारी लाइटिंग चारों तरफ से आपको यहाँ पे करके दिया जा रहा है। इस रूम के अंदर अगर इस स्पेस की बात करें तो ये ओटीएस आ जाएगा और फिर एक आपका जो है कॉमन बाथरूम आ जाएगा। कॉमन बाथरूम अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको एक अच्छा स्पेस दिया गया है शावर वगैरह के साथ। यहाँ पर आपको जैगवार की सारी फिटिंग्स के साथ जो आपको मिल जाएगा। सीट यहाँ पे लगा कर दिया गया, इंडियन सीट आपको कॉमन में मिल जाएगी और वेस्टर्न सीट आपके जो आपका अटैच है उसमें मिल जाएगी। ये ओटीएस के स्पेस है, यहाँ पर भी आपकी वॉश बेसिन यहाँ पे आ जाएगी और ये इसको लोहे की जाल से कवर कर दिया गया है ताकि वेंटिलेशन भी आता रहे। इस रूम का जो वेंटिलेशन है वो भी इस पर्पज़ को सॉल्व कर देगा और घर की जो भी एक्स्ट्रा जो गर्मी है वो भी क्रॉस वेंटिलेशन से बाहर जा सकती है। चलते हैं हम पहले बेडरूम के अंदर। साढ़े नौ बाई चौदह का ये बेडरूम आपको मिल रहा है और फॉल सीलिंग आप देखेंगे तो बहुत ही खूबसूरत तरीके से बहुत ही डिसेंट फॉल सीलिंग करके आपको दी गई हुई है। और जो पेंट का आप देख रहे हैं उसी कॉम्बिनेशन के अंदर आपको रूम का पेंट का कलर भी दिख रहा है। फ्रंट पे अगर यहाँ पे देखेंगे आप तो ये ओटीएस से वो विंडो भी दिए डाली गई है, इसके अंदर अगेन आपको दोनों चीज़ मिल रही है। आपको यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो मॉस्किटो नेट तो मिल ही रही है और साथ ही साथ आपको यहाँ पे ग्लास का जो फ्रेम है वो भी आपको मिलेगा। तो ये डबल पल्ले के साथ आपको यहाँ पे विंडो मिल रही है और यहाँ पर भी आपको लोहे का, का जो जाल है ये लगा करके दिया जा रहा है। रूम के अंदर आपको एसी का पॉइंट हो गया, पावर पॉइंट हो गए, ये सारे पॉइंट्स वगैरह यहाँ पे कंप्लीट करके दिया जा रहा है। यहाँ पर भी अगर आपको टीवी वगैरह एलईडी वगैरह का यहाँ पे बोर्ड लगाना है उस पर्पज़ से यहाँ पर भी आपको स्विच और सॉकेट और केबल वगैरह की डाल के दिया गया है। इसके साथ आपको मिल रहा है एक अटैच बाथरूम और ये बड़े साइज़ का बाथरूम आप देख सकते हैं। ये जो बाथरूम का स्पेस है ये साढ़े नौ बाई पाँच फुट का है। तो आप देख सकते हैं ये पाँच फुट की पूरी गहरा साढ़े नौ की, की ये पूरी लंबान आएगी और पाँच फुट की, साढ़े पाँच फुट की ये गहरान आएगी। तो एक बड़ा साइज़ का बाथरूम है और चूँकि रूम से अटैच है तो मास्टर बेडरूम के साथ एक बड़ा बाथरूम आपको मिल रहा है। यहीं पे आपकी सीट आ जाएगी। इधर आपका शावर के लिए टैप वगैरह लगा कर दिया गया है। गीज़र जो डायरेक्ट पानी है आपका बोरिंग का आएगा उसके लिए भी यहाँ पर पॉइंट दिया गया है। गीज़र वगैरह अगर आपको लगाना है उसके लिए भी यहाँ पे यहाँ पर पॉइंट दे दिया गया है। और यहाँ पे आपको सारे शावर वगैरह कंप्लीट करके दिए जाएंगे। टाइल्स जो मिल रही है ये सात फुट की पूरी टाइल्स लगा करके दिया जा रहा है। और उसी कॉम्बिनेशन के अंदर अगर आप गौर करेंगे तो नीचे जो आपको फ्लोर टाइल्स मिल रही है उसी के कॉम्बिनेशन में मिल रही है आपको एंटी स्किड टाइल्स। और वॉल पे आपको जो टाइल्स मिल रही है वो पूरे चारों तरफ से करके दिया जा रहा है ताकि अगर आप नहा धो रहे हैं तो बैक की जो वॉल वो भी ना ख़राब हो, इस वजह से पूरे में आपको ये टाइल्स करके दिया जा रहा है। बाथरूम के अंदर आपको एक प्रॉपर वेंटिलेशन भी, भी आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको वेंटिलेशन पर्पज से भी ओटीएस यहाँ पे हल्का सा खोल के दे दिया गया है ताकि रूम का, बाथरूम का जो भी गर्माहट हो वो बाहर आपकी ईजिली जा सके। अब हम चलते हैं सेकेंड रूम। तो अपने सेकेंड रूम के अंदर, सेकेंड रूम में अंदर भी आप देखेंगे तो जो दरवाज़ा आप देखेंगे पूरा आठ फुट का आपको डोर मिल रहा है। और इसके साथ साथ ये जो अगर आप बेडरूम देखेंगे तो ये भी आपको साढ़े नौ बाई चौदह का, का ये रूम का स्पेस आ रहा है। इसके साथ साथ आपका जो अगर आपको, आपको यहाँ पे मंदिर बनाना है या स्टोर रूम बनाना है तो उसको अलग से आपको तकरीबन साढ़े चार फुट का अलग से आपको स्पेस यहाँ पे मिल रहा है। इस स्पेस को आप प्रॉपर स्टोर रूम में या फिर वार्डरोब बना करके या फिर पूजा रूम बना करके आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं। इधर भी आपको देखेंगे एक अच्छा स्पेस दिया गया है ताकि आप अपना वार्डरोब वगैरह यहाँ पे प्रॉपर बना सकें। ये लगभग दो फुट का ये पूरा स्पेस है गहरान इसकी और साढ़े तीन साढ़े चार फुट की ये चौड़ान आ रही है, जिसके अंदर एक बड़ी वार्डरोब आप यहाँ पे अपना खुद का वुडन का बना सकते हैं। इस रूम के अंदर भी फॉल सीलिंग पूरा, पूरा प्रॉपर तरीके से करके दिया गया है। आप देख सकते हैं कि पूरी फॉल सीलिंग पूरे मकान के अंदर मिल रही है आपको, चाहे ड्राइंग रूम हो, लॉबी हो, किचन हो, दोनों बेडरूम के अंदर आपको फॉल सीलिंग वगैरह कंप्लीट करके मिल रही है। एसी का पॉइंट हो गया, चाहे आपका केबल की वायरिंग हो गई, ये सब कुछ आपको पूरे मकान के अंदर करके मिल रहा है। पीछे इसके अंदर आप देखेंगे तो ओटीएस का स्पेस आ रहा है और यहाँ पर भी आपको ऊपर देखेंगे तो लोहे का जाल है। तो इस रूम का वेंटिलेशन के पर्पज़ से भी ये डोर कम विंडो आपको मिल रही है और उस रूम के साथ भी आपको ओटीएस के अंदर आपको विंडो और प्लस डोर दोनों मिल रहा था। तो यहाँ पर भी इस तरीके से चीज़ें आपको करके मिल रही है। है फर्स्ट फ्लोर पे और देखते हैं कि फर्स्ट फ्लोर पे किस तरीके से काम है। जो स्टील यहाँ पर रेलिंग मिल रही है सब स्टेनलेस स्टील की रेलिंग आ रही है और जो स्टेयर्स पे जो पत्थर लगे हैं ये सब आपके ग्रेनाइट, यहाँ पे ब्लैक ग्रेनाइट यहाँ पे लगे हुए हैं और एक अच्छे शाइनिंग के साथ यहाँ पे देखिए प्रॉपर काम किया गया है। अभी यहाँ पे थोड़ा सा फिनिशिंग यहाँ पे सफाई बाकी है, अदरवाइज यहाँ पे ब्लैक ग्रेनाइट आपको प्रॉपर करके दिया गया है। यहाँ पे आपको स्टोरेज के हिसाब से भी आप इस स्पेस, इस स्पेस को यूज़ कर सकते हैं। लगभग चार फुट का ये स्पेस आपको मिल रहा है एक्स्ट्रा, जो कि आप जो भी एक्स्ट्रा मकान के अंदर एक्स्ट्रा कोई स्टोरेज है आप यहाँ पे रख सकते हैं।
या आप जब हम टेरेस पर आते हैं तो आपको दिखाई देगा कि ये पूरा वाटर प्रूफिंग कंप्लीट करके दिया जा रहा है आपको, बाउंड्री पूरी कंप्लीट करके दी जा रही है आपको। और ऊपर जो ममटी है, ममटी की भी एक अच्छी हाइट दिया गया है ताकि फ्यूचर में जब आप मकान बनाएं तो इसकी को आप ऊपर आगे बढ़ा सकते हैं। मकान के सामने अगर आप देखेंगे तो ये पूरा स्टील की पूरी रेलिंग है और ये टफन ग्लास लगा करके दिया जा रहा है। तो इस तरीके से ये खूबसूरत मकान आज के ज़माने के हिसाब से जो डिज़ाइन चीज़ें चल रही है वो करके दिया जा रहा है। <clears throat> सामने आप देखिए ये सारे सारे मकान बन रहे हैं और इसी जगह पर आपको मकान यहाँ पे अवेलेबल है। तो अगर आप Faizabad Road पे मकान प्लान कर रहे हैं तो आप यहाँ पे ज़रूर आप इसको एक बार सोसाइटी को आके ज़रूर देखें। यहाँ पे जो लोन की सुविधाएं हैं लगभग सारे बैंक से अवेलेबल है। इंडियन बैंक है, केनरा बैंक है, S S I, H D F C, L I C से सारे यहाँ लोन की सुविधा मौजूद है। इसकी जो रजिस्ट्री है वो लखनऊ के अंदर रजिस्ट्री आती है, लखनऊ सदर के अंदर इसकी रजिस्ट्री आएगी। सबसे अच्छी बात यह है कि लोन तो सारे बैंक से लगभग अवेलेबल है, उसके साथ साथ यहाँ पे आपको एल डी ओ की एन ओ सी भी यहाँ पर आपको मिल रही है और इसके साथ साथ आपका जो हमारा जो मैप है वो भी एल डी ए के अंदर सबमिटेड है। तो ये सारी बेनिफिट्स आपको इस सोसाइटी के अंदर मिल रहे हैं कि आपको सबसे प्लस पॉइंट है कि Faizabad Road पे आपको लखनऊ रजिस्ट्री का आपको यहाँ पे मकान और आ, मकान अवेलेबल है। जो मकान अभी बचा हुआ है एक हज़ार स्क्वायर फीट के, उसकी जो प्राइस है वो है forty nine lakh fifty thousand rupees, जो कि निगोशिएबल है। तो जब आप यहाँ पर अगर मकान पसंद करते हैं तो जो भी बेस्ट आपका हो सकता है डिस्काउंट, वो आपको डिस्काउंट ज़रूर दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप Faizabad Road पे अगर आप मकान प्लान कर रहे हैं तो ये जो सोसाइटी है आपके लिए बहुत ही बेस्ट सूटेबल ऑप्शन है, क्योंकि ये सोसाइटी के अंदर पेपर्स आपको सारे क्लियर पेपर मिलेंगे, पेपर बस भी सारे आपके लोन लगभग सारे बैंक से यहाँ पे आपको लोन हो, लोन हो जाएंगे। तो देर ना करें और जल्द से जल्द हमें कॉल करें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो जो भी आपके जानने में है जिनको कि लखनऊ फैज़ाबाद के रोड पे अगर वो मकान प्लान कर रहे हैं तो उन तक आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें और अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट्स है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं बहुत जल्द किसी दूसरे वीडियो में स्क्रॉल करते हुए या फिर साइट पर विजिट करते हुए। तब तक आप अपना और अपनी फैमिली का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। Thank you, take care, bye bye.